बच्चों जैसा आप भी आपने देखा ये रोवन सब्विता के पतन के पश्यात काफी लंबे समय के लिए मानचित्रों के विकास से काम रुका रहा लगवग 11-12 शताबदी में अरब में फिर से इसकी शुरुवात हुई और एक नाम जो इतिहास में आता है महान भुगोल विद्दा के रूप में और एक नक्षा नवीस के रूप में ऐसे वक्ति के रूप में जो बड़ा मानचित्रकार था वो है नाम अल-इद्रिसी का अल-इद्रिसी खुद एक शाहिक हांदान में पैदा हुआ था उसकी प्रारंबिक शिक्षा के बारे में बहुत कम जानकारी इतिहास में उपलब्ध है लेकिन ये बात पता चलती है कि अपने हिवा वस्था में उसने बहुत सारे देशों घूम लिया था इसका जन्म मुरक्कों में हुआ था वो अपने जन्म के बाद यानि 16 से 20 वर्स के अवस्था में ही उसने अफरिका के उत्तरे हिस्से में पुर्तगाल इस्पेन का उत्तरे हिस्सा और यूरोप का पश्चिमी भाग इन सारे देशों के यात्रा की उसने और काफी सारा ग्यान अरजित किया इसमें खास बात और है कि उसने अपने इस यात्रा में एशिया माइनर को भी देखा और इन तमाम जगों से उसने बहुत सारे जानकारिया एकत्रित की उन्हें किताब के रुप में बदला और उसके इस काम से प्रभावित हुआ सिसली का राजा रोजर दुटी रुजर दुटी को एक बुद्धिमान राजा के रुप में जाना जाता था जो बहुत सारे बौधिक क्रियाओं से अपने आपको जोड़ के रखा हुआ था उसने कई सारे किताबों के दूसरी भाशा में अन्वाद भी कराये थे उसे जब अलई दुटी के बारे में पता चला तो उसके मन में एक्षा हुई कि वो दुनिया को और बहुतर जानने के लिए कुछ काम करें दुनिया का नक्षा बनवाए उसने अल इद्रिसी को अपने हामंतरित किया और उसके सामने एक प्रिस्ताव रखा कि आप दुनिया की यात्रा करिए और एक नक्षा बनाईए जो पूरी दुनिया को प्रदर्शित करता हो ये अल इद्रिसी के लिए एक बहुत ही अच्छा आउसर था अच्छा मौका था कि उसके सारे संसादन जो स्यात्रा में उसे लगने चाहिए थे और राजा उने उपलब्द करा रहे थे तो उसने एक टीम बनाई एक दल बनाया और उस दल में उसने ऐसे वेक्तियों को चैन किया जो बहुत अच्छे नाविक थे गणित के बहुत अच्छे जानकार थे और बहुत अच्छे मांचित्रकार थे इन साथियों के साथ उसने सुदूर समूदर के अंदर उन दीपों महादीपों की यात्राइं की जिसके अबारे में लोग सुनते थे लेकिन कोई खास जानकर ये लोगों के पास नहीं थी तो उसने अपने साथियों को साथ ऐसी बहुत सारी यात्राएं की और उन यात्राओं के दर्मियान जो जानकारियां एकठी हुई उसे उन्होंने किताब के रूप में प्रदर्शित किया और नक्षें भी बहुत सारे बनाए उनके एक खास नक्षा जो काफी प्रसिद हुआ और जिसके नाम से उन्हें जाना भी जाता है उसमें उन्होंने भूमत रिखा कि उतरे हिस्से को जलवाईउ के आदार पर साथ अलग-अलग खंडों में बाटा और दिशानतर रिखाओं के माद्हम से उसने उसके दजदस इससे और किये इस तरह से 70 खंडों का उसने एक नक्षा बनाया और इसके अलावा भी बहुत सारे नक्षे उन्होंने अलग अलग यात्राओं के बनाए यह सारी चीजें बाद में किताबों के रुपे प्रकाशित हुई इसके बाद को समय बीच जाने के बाद यूरोप के लोगों में इस बाद की चेत्ना पैदा हुई कि उन्हें भी समुदर की यात्राओं करने चाहिए इस दरम्हान बहुत सारे यात्रियों के नाम का हम उलेक करना चाहें जिन्होंने दुनिया के अलग अलग हिस्सों की यात्राओं की इसमें आपने मार्कोपोलो का नाम सुना होगा, कॉलंबस, वास्कोर डीगावा, कैप्टन कुक, ये कुछ नाम है जिन्होंने दुनिया के अलग-अलग हिस्सों की यात्राएं की, ये यात्राएं के वाल यात्राएं नहीं थी, घुमने या दुनिया को देखने के से सम्मद् और पढ़ना, उस ये और दूसरी जगह लेकर जाना, ये था सारे उद्धिष हुआ, कुछ व्यापारिक उद्धिष भी हुआ करते थे, यह हैं क्या चीजह हैं क्या चीज़ें दूसरी देष को ले जाई जा सकती हैं, ये बहुत रहता हुआ की जिए नहीं नहीं किनों में नक्षों के रूप में प्रदर्शित किया गया तो दुनिया को समझने में लोगों को काफी मदद मिली तेरविश रदाबदी के आसपास ही एक बड़ा और चबदकार हुआ लोगों ने दुनिया को गलोब के रूप में प्रदर्शित करना सीख लिया अब तक नक्षों को हम सम्तल पर या धरातल पर प्रदर्शित करते थे लेकिन धीरे-धीरे जब ये समझ में बात आई कि पृत्वी चप्टी नहीं है गोल है जैसा कि हेकेटिएस ने अपने नक्षे में बनाया था कि पृत्वी चप्टी है उससे अलग सोच यहाँ पर दुन चुप ने क्षापने का विश्कार कर लिया था च्षापने का मैशिन तयार कर लिया ती इस चीज ने नक्षे को जादा पॉपलर किया लोगों पड़ाने के लिए thats यूम Exactly शाधन उपलब्द कर दिया जो नक्षे के वफ रहाँ से बनाये जाते अव पॉपने लगे और खल्ग मार से योरिशलम होते हुए वो चीन तक अपनी यात्रा करता है और चीन में काफी समय रहने के बाद पुर्वी चीन से वापसी के उसकी यात्रा शुरू होती है और पुर्वी चीन से वो वियतनाम, वियतनाम से मले प्रायदिव, वहां से फिर निकोबार दीप समू, निकोबार दीप समू से वो लंका आता है, लंका के बाद भारत के पश्यमी शेत्रों का भी भ्रमन करता है और इसके बाद इरान होते हैं वे वेनिश शहर को वापस आता है तो ये मार्कोपोलो की यात्रा थी, इस यात्रा है वो उसने भी जो जानकारी संकलीत की और दुनि आज़ाद